Hey guys, this is Mukesh. Well, कभी कभी हम लोग अपने डे टू डे लाइफ में इस तरीके के सेंटेंसेस को बोलते हैं, जहाँ पर हम लोग कहते हैं फिल्म देखने के बजाय मैं सोना पसंद करूँगा, उससे शादी करने के बजाय मैं मरना पसंद करूँगा, टी लेने के बजाय मैं coffee लेना चाहूँगा, खेलने के बजाय हम लोग पढ़ना चाहेंगे, दिल्ली जाने के बजाय मैं मुंबई जाना चाहूँगा या मुंबई जाना पसंद करूँगा। तो इस तरीके के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए कौन सा स्ट्रक्चर का यूज किया जाता है? Let me tell you. Structure में सबसे पहले राइट करेंगे सब्जेक्ट। सब्जेक्ट को लिखने के बाद हम लोग लगाएंगे Would rather. Would rather का यूज किया जाता है इस तरीके के सेंटेंस को बयां करने के लिए। Would rather को लिखने के बाद हम लोग लगाएंगे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। जिस चीज़ को करने में आपको अच्छा लग रहा है, जो चीज़ आप करना चाहते हैं, जो चीज़ आपको करना पसंद है, तो वहाँ पर हम लोग वो वर्ब राइट करेंगे। फिर लगाएंगे then. यहाँ पर then T H A N वाला then है, ई वाला नहीं, यहाँ पर ए वाला then है। उसके बाद जो आप नहीं करना चाहते हैं, ये जो आपको करना नहीं पसंद है, तो वो वर्ब को फिर से राइट करना पड़ेगा then के बाद। जो करना चाहेंगे then से पहले और जो नहीं करना चाहते हैं उसको then के बाद। उसके बाद हम लोग अदर वर्ड्स को राइट कर देंगे। किस तरीके से? In order to understand better, so let's take some example. तो आज का पहला सेंटेंस है, इस फिल्म को देखने के बजाय मैं सोना पसंद करूंगा या मैं सोना चाहूँगा। तो इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे I would rather sleep than watch this film. I would rather sleep than watch this film. Next sentence, उससे शादी करने के बजाय मैं मरना पसंद करूंगा। I would rather die than get married to her. I would rather die than get married to her. तो यहाँ पर मैरी के बाद मैंने टू लगाया प्रेपोजिशन, क्योंकि जब कोई लड़का लड़की से शादी करता है तो टू आता है, मैरी टू। अब जब कोई लड़की लड़का शादी करेगा तो लगाएंगे मैरी विद। थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है। नेक्स्ट सेंटेंस, टी लेने के बजाय मैं coffee लेना चाहूँगा। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे I would rather take coffee than tea. I would rather take coffee than tea. Take दो दो बार यूज नहीं करेंगे, जब दो हिंदी में दो दो बार आए, इंग्लिश में एक ही बार राइट किया जाता है। नेक्स्ट सेंटेंस, खेलने के बजाय हम लोग पढ़ना चाहेंगे या पढ़ना पसंद करेंगे। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे we would rather study than play. We would rather study than play. You can also say we would rather read than play. Next sentence, Delhi जाने के बजाय मैं मुंबई जाना चाहूँगा। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे I would rather go to Mumbai than Delhi. I would rather go to Mumbai than Delhi. हे दोस्तों, इससे जुड़े मैं आपको एक सेंटेंस देता हूँ, इसको ट्रांसलेट कीजिए, राइट कीजिए कमेंट बॉक्स में। If you make any mistake then I will correct it. How did you find my video? If you really like this video, please like, comment and subscribe, and don't forget to share this video. Thanks for watching video friends.